Welcome back to our channel guys Study With Karan Yadav. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आ गए हैं Bihar board class tenth का जो हिंदी का kabyakhand सेक्शन से हम लोग सब कुछ कर रहे हैं, objective subjective question answer chapter wise, ठीक है। और इस वीडियो में हम आपके लिए चैप्टर नंबर दो, इसमें दो खंड दिए गए हैं, एक में है prem aiyani shree radhika और दूसरा में है करेल के कुंजन ऊपरी वार है। इस दोनों का फुल एक्सप्लेनेशन करने वाले हैं इस वीडियो में, ठीक है। अगर वीडियो में पहली बार आए हैं तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों। और अगले वीडियो में हम इसके क्वेश्चन आंसर के साथ आने वाले हैं, तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले तो हम ऑब्जेक्टिव के लिए कुछ इधर पॉइंट देखेंगे जो कि दिया रहता है, जो पोएट हैं, ठीक है, कविता के जो पोएट हैं उनसे रिलेटेड जो ऑब्जेक्टिव पूछे जाते हैं, जैसे कि उनका जन्म, ठीक है, कहाँ जन्मे, ये सब चीज़ हम देखेंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। ये हमारा एक नंबर वाला prem aiyani shree radhika दोहा है, ठीक है, ये याद रख लीजिए आप लोग। prem aiyani shree radhika आपको पूछेगा कि कौन चीज़ है, तो दोहा है। और दूसरा करेल के कुंजन ऊपरी वार है, क्या है, तो ये सवैया है, ठीक है। चलिए, और कवि का नाम है रसखान, ठीक है। चलिए देख लेते हैं, हमारा इधर से यहाँ पे लिखा हुआ है कवि का नाम क्या है, रसखान है इस चैप्टर, इस चैप्टर के। अगला रसखान जी का जन्म कब हुआ है, तो पंद्रह सौ नब्बे दिल्ली में, पिहानी भारत में, ठीक है। चलिए इधर रसखान का वंश क्या है, पठान वंश। किस वंश का है, पठान वंश। और प्रेम वाटिका का प्रकाशन कब हुआ, मोस्ट इंपोर्टेंट, प्रेम वाटिका का प्रकाशन कब हुआ, सोलह सौ दस, सोलह सौ दस। चलिए अगला है, किस प्रकार के कवि हैं, कृष्ण भक्ति धारा के। किस प्रकार के कवि हैं, तो कृष्ण भक्ति धारा के। अगला है, किस प्रकार का संस्कार है उनका, तो वैष्णव धर्म का है, वैष्णव धर्म के हैं, सॉरी, ठीक है। चलिए अगला है, पुष्टि मार्ग की दीक्षा किसने दी, गोस्वामी विट्ठल दास। रसखान को, रसखान जी को, ठीक है, पुष्टि मार्ग की दीक्षा किसने दी, तो गोस्वामी विट्ठल दास ने। चलिए किस रचना से पता चलता है कि, मतलब यह बात जो है, या किस रचना से पता चलता है, दो सौ बावन वैष्णव की वार्ता, ठीक है, इस रचना से। और इनके ना दो ग्रंथ है, ठीक है, एक है प्रेम वाटिका और सुजान रसखान, ठीक है। प्रेम वाटिका में प्रेम निरूपण संबंधित बातें हैं, ठीक है, और सुजान रसखान में कृष्ण की भक्ति संबंधित रचनाएं हैं, ठीक है। चलिए इधर कुछ ऑब्जेक्टिव है। रसखान की कृष्ण का लीला किसमें की गई है, सवैयों में। कृष्ण की मतलब ली, लीला गान किसमें की गई है, उनके लीला का वर्णन सवैयों में, ठीक है। एक मिनट दोस्तों, थोड़ा सा चलिए आगे देख लेते हैं किस भाषा के कवि हैं। तो ब्रज भाषा के कवि हैं। किस भाषा के हैं? ब्रज भाषा के। और कवि का मूल नाम है सैयद इब्राहिम, ठीक है। इनका पूछेगा कि रसखान जी का मूल नाम क्या है, तो सैयद इब्राहिम। और किसने कहा कि इन मुस्लिम, इन सॉरी मुसलमान हरिजन पर कोटि हिंदू वारिय, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने, ठीक है। अगला है कृष्ण भक्त कवि रसखान किस भाषा के लोकप्रिय कवि जाने जाते हैं? हिंदी भाषा के। किसके? हिंदी भाषा के। चलिए आगे लिखा गया है रसखान रचनावली के छंद दोहे, सोरठे और सवैया, ठीक है। ये सब उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। ये वाला दोहे और सोरठे में राधा कृष्ण के प्रेम, प्रेममय युग रूप यहाँ पे कुछ कट गया, ठीक है। पर कवि के रसिक हृदय की रिच, ये दोनों लाइन उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। चलिए अब आगे देख लेते हैं अपना एक्सप्लेनेशन। इधर पे चार दोहा टोटल दिया गया है। Prem aiyani shree radhika प्रेम वरन नंद नंद, प्रेम वाटिका के दोहू माली मालिन द्वंद, ठीक है। तो इस पहले हम एक जो दोहा है इसका अर्थ हम अपने नोटबुक से आपको दिखलाते हैं, देख लीजिए। रसखान जी कहते हैं कि श्री राधा प्रेम का एक खजाना है और श्री कृष्ण प्रेम के रंग में पूरी तरह रंगे हुए हैं। राधा जी क्या है? एक प्रेम का खजाना और कृष्ण जी प्रेम के रंग में पूरी तरह से रंगे हुए हैं। ये दोनों प्रेम वाटिका के माली और मालिन है। ये दोनों कौन है? प्रेम वाटिका के माली और मालिन है। चलिए अगला दोहा देख लेते हैं। मोहन छवि रसखानी लखी अब दृग अपने नाही, आचे आवत धनुष से छूटे सर से जाही। अब दूसरा नंबर दोहा है। अब यहाँ पे इसका अर्थ देख लेते हैं। इस दोहे में गोपियों के स्वर में रसखान जी कहते हैं कि कृष्ण के रूप सौंदर्य को देखकर आंखें अपने वश में नहीं रहती। और किस तरह नहीं रहती है? जिस तरह धनुष से खींचा हुआ बाण छूटकर वापस नहीं आता है, उस पर वश नहीं रहता। आंखों को भी यही स्थिति है, मतलब आंखों की भी यही स्थिति है, ठीक है। कृष्ण जी के सौंदर्य के बारे में बताया गया है। गोपियों के स्वर में रसखान जी बताते हैं कि उनके सौंदर्य को देखकर लाइन बोला गया है, ठीक है। सौंदर्य को देखकर आंखें अपने वश में नहीं रही। जिस तरह जब धनुष से बाण निकल जाता है तो वो किसी के वश में नहीं रहता, उसी तरह आँख भी वश में नहीं है। चलिए तीसरा नंबर हम अपना दोहा देख लेते हैं। मो मन मानिक लाग गाय चित चोर नंद नंद, अब बेमन मैं का करूं परी फेर के फंद।
तीसरा नंबर दोहा है और इसका अर्थ, राधा के स्वर में रसखान जी इस दोहे में कहते हैं कि चितचोर कृष्ण मेरे मन रूपी रत्न को चुरा लिए गए हैं, ले गए हैं। अब बिना मन मैं क्या करूं, मैं तो आपके फेर अर्थात प्रेम के बंधन में बंध चुकी हूँ। ठीक है, तीसरा नंबर दोहा का अर्थ है काफ़ी आसान, आप अपने नोटबुक में नोट कर सकते हैं। चौथा नंबर दोहा है, प्रीतम नंद किशोर जा दिन ते नैनन लग्यो, मन पावन चित चोर पलक ओट नहीं करी सकयो। ठीक है, अब इस चौथे नंबर पद का दोहा का अर्थ देख लेते हैं। राधा, राधा के स्वर में रसखान जी क्या कह रहे हैं एक बार और, जिस दिन से प्रिय कृष्ण से आंखें लगी है, मेरे मन में चितचोर कृष्ण बस गए और मैं पलकों को ओट भी नहीं कर सकती, पलकों को मतलब झपका भी नहीं सकती। ठीक है, इस प्रकार चार नंबर दोहा खत्म होता है। एक पूरा हमारा जो पहला था रसखान जी का दोहा वाला, ये समाप्त होता है। अब हम लोग चलेंगे करिल के कुंजन ऊपरी बारे जो सवैया है इस पे। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक कीजिएगा और अभी हम देख लेते हैं इसको। करिल के कुंजन ऊपरी बारे या लकुटी अरु कमरिया पर राज तिहुपुर की तजी डारो, आठहु सिद्धि नौ निधि को सुख नंद की गाय चराई बिसारो, रसखानी कबो इन आखिन सौ ब्रज के बनबाग तड़ाग निहारो, और कोटिक रौ कल धौत के धाम करिल के कुंजन ऊपरी वारो। तो चलिए दोस्तों इसका हम अर्थ जान लेते हैं। रसखान इस सवैया का स्वयं में कहते हैं कि कृष्ण की लाठी और कंबल पर तीनों लोक का राज न्यौछावर है। नंद की गाय की चराने के सुख के सक्षम आठों सिद्धि और नौ निधि की सुख तुच्छ है। ठीक है, रसखान जी कहते हैं कि कब उन्हें ब्रज के वन बाग तालाब देखने का अवसर मिलेगा, वे इसके लिए ललायित हैं। वे कहते हैं कि ब्रज के कारिल के कुंजों के समक्ष इंद्र के करोड़ों स्वर्ग न्यौछावर है। ठीक है दोस्तों, पूरा अर्थ था चैप्टर नंबर दो का हिंदी एक्सप्लेनेशन। आप समरी भी चाहे तो यहीं से नोट कर सकते हैं, पूरा फुल समरी में चैप्टर नंबर दो हमारा समाप्त होता है। अगले वीडियो में हम इसके क्वेश्चन आंसर के साथ मिलेंगे। ठीक है, तब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए और वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को इतना ही पे ख़त्म करते हैं।